हेलो गाइस, परफेक्ट ग्रोथ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं gland pharma share के बारे में। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, डेली बेसिस पर नई नई वीडियो लेके आते रहते हैं। Gland pharma में देखेंगे तो आज के दिन लगभग साढ़े छः परसेंट के करीब तेजी देखने को मिली है और काफ़ी अच्छी तेजी देखने को मिली है और वो भी काफ़ी टाइम बाद। इसका ऑल ओवर चार्ट पैटर्न देखेंगे तो आपको बत्तीस परसेंट नेगेटिव रिटर्न देखने को मिल रहा है। वहीं इस लेवल से लेकर और इस लेवल तक देखेंगे तो सेवेंटी वन परसेंट स्टॉक करेक्ट हो चुका है और इस लेवल से आप वापस चेक करेंगे तो आपको एक सौ पैंतीस परसेंट की तेजी भी देखने को मिली थी। आपको ये जो तेज़ी देखने को मिल रही है ये कोविड की वजह से देखने को मिली थी। हर एक फार्मा सेक्टर फार्मा सेक्टर में आपको देखने को मिली थी, तो इसमें भी देखने को मिली। उसके बाद बहुत सारे फार्मा सेक्टर करेक्ट हुए तो ये भी करेक्शन में आपको देखने को जरूर मिला है। इसके बेसिक फंडामेंटल की बात करें तो देखिए इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन बीस हज़ार करोड़ का है। करंट प्राइस की बात करें तो बारह सौ पच्चीस पर ट्रेड कर रहा है। हाई है इसका पैंतीस सौ साठ का करीब और इसका लो है ग्यारह सौ तीस का। स्टॉक पी इसका बीस का है और वहीं इंडस्ट्री पी भी बीस का है, यानी दोनों में कोई ज़्यादा अंतर नहीं है। आर ओ सी है ट्वेंटी फोर पॉइंट एट का, आर ओ ई है एटीन पॉइंट फाइव का, यानी दोनों ही काफ़ी अच्छी देखने को मिल रहा है। बुक वैल्यू है इसकी चार सौ पैंसठ की, डिविडेंड ये कंपनी देती नहीं है। फेस वैल्यू एक रुपये देखने को मिल रही है। वहीं कंपनी के डेट की बात करें तो चार करोड़ पचपन लाख का डेट है कंपनी पे और P interest coverage coverage ratio देखें तो वन एटी थ्री का इंटरेस्ट कवरेज रेशियो काफ़ी अच्छा देखने को मिला है। लास्ट थ्री ईयर की सेल्स ग्रोथ दे दी रखी क्योंकि कंपनी अभी आई है, तीन साल पूरे नहीं हुए हैं और वहीं लास्ट थ्री ईयर की प्रॉफिट ग्रोथ भी नहीं देखने को मिल रही है। करंट रेशियो की बात करें तो वो भी काफ़ी अच्छा देखने को मिला है सेवन पॉइंट टू फाइव का। ईपीएस देखें तो अर्निंग पर शेयर साठ रुपये की है और वहीं डेट की बात करें तो कंपनी पे डेट टू इक्विटी देखें तो कंपनी पे कोई भी डेट टू इक्विटी नहीं है क्योंकि कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है। आप यहाँ देख सकते हैं डेट चार करोड़ पचपन लाख का है। और देखिए प्रमोट पर प्रमोटिंग होल्डिंग की बात करें तो फिफ्टी सेवन पॉइंट नाइन की प्रमोटिंग होल्डिंग है और वहीं परसेंटेज प्लेस की बात करें प्रमोटर की तो वो कुछ भी देखने को नहीं मिलता। आप यहाँ ऑल ओवर की फंडामेंटल देखिए तो स्टॉक कहीं से कहीं तक ओवर वैल्यूड अब देखने को नहीं मिल रहा है। स्टॉक पी भी काफ़ी अच्छे लेवल पर देखने को मिल रहा है, इंडस्ट्री पी भी बराबर देखने को मिल रहा है, आर ओ सी आर ओ भी हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है, ज़्यादा हाई पे भी नहीं है, बिल्कुल लो पे भी ट्रेड कर रहा है। पीजी रेशियो दे नहीं रखा है क्योंकि देखिए अब मेडिकल फील्ड में भी अब आप कितनी ग्रोथ आगे एक्सपेक्ट कर सकते हो, ऐसा तो है नहीं कि हर बार बीमारियाँ आएंगी तो आप नई नई ग्रोथ एक्सपेक्ट करते जाओगे या नई नई कोई वायरस निकल के आएंगे तो उसके बारे में कोई एक्सपेक्टेशन रखोगे, तो इसलिए आप पीजी रेशियो को कंसीडर ना करें तो ज़्यादा बेटर है। कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट देखिए तो देखिए दिसंबर दो हज़ार बाईस में नौ सौ अड़तीस करोड़ की सेल्स हुई थी और सितंबर दो हज़ार बाईस में एक हज़ार चौवालीस करोड़ की सेल्स है। वहीं दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में एक हज़ार तिरसठ करोड़ की सेल्स है। यानी आप दिसंबर टू दिसंबर कंपेयर करें तो भी सेल्स में थोड़ी बहुत गिरावट है और वहीं ईयर और, और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखिए सितंबर टू दिसंबर तो भी आपको गिरावट देखने को मिल रही है। मार्जिन्स भी आप देखो तो मार्जिन्स में भी आपको काफ़ी गिरावट देखने को मिल रही है। यानी आप सितंबर दो हज़ार बाईस में देखें तो अट्ठाईस परसेंट के मार्जिन्स थे और दिसंबर दो हज़ार बाईस में जरूर बढ़ता हुआ देखने को मिला है थर्टी वन परसेंट के मार्जिन्स। और वहीं आप दिसंबर दो हज़ार इक्कीस की देखें तो थर्टी थ्री परसेंट के मार्जिन है। यानी अभी भी देखें तो आप तीस परसेंट से ऊपर के कंपनी के मार्जिन देखने को मिल रहा है। और वहीं आप इंटरेस्ट देखें तो देखिए कंपनी में चार करोड़ के करीब लोन था, तो इस वजह से भी आप यहाँ देख सकते हैं थोड़ा बहुत कंपनी इंटरेस्ट पे कर रही है। और अदर इनकम में देखें तो बासठ करोड़ की अदर इनकम भी देखने को मिल रही है। और यहाँ नेट प्रॉफिट भी देखें तो कंपनी ऑल ओवर काफ़ी अच्छा नेट प्रॉफिट भी गेन कर रही है, जो कि सबसे पॉजिटिव बात होती है किसी भी कंपनी के लिए। देखिए प्रॉफिट और लॉस की बात करें तो 2020 से आप प्रॉफिट और लॉस देख सकते हैं। 2020 में छब्बीस करोड़ की सेल्स थी, 21 में चौंतीस करोड़ की, मार्च 2022 की बात करें तो चार हज़ार चार सौ एक करोड़ की सेल्स है और टीटीएम में देखें तो तीन हज़ार नौ सौ तैंतालीस करोड़ की सेल्स है। यानी आप ऑल ओवर देखें तो देखिए अभी जो एक और क्वार्टर आएगा क्यू फोर, तो आपको देखेंगे तो कुल मिला के इसकी सेल्स बढ़ती हुई देखने को मिल रही है टोटल मिला के। और वहीं इसके मार्जिन्स भी देखो आप तो मार्जिन्स में आप देखने को मिलेगा कि तीस परसेंट ऊपर ही मार्जिन है कंपनी के, जो कि सबसे अच्छी बात है। और एक जो और फैक्टर देखने को मिल रहा है वो है इसकी अदर इनकम। देखिए अदर इनकम काफ़ी ज़्यादा है कंपनी की, यानी कंपनी के पास अदर इनकम भी बहुत ज़्यादा आ रही है। या आप जब एनालिसिस में जाओगे तो वहाँ आपको ये ज़रूर बताएगा कि कंपनी की अदर इनकम काफ़ी ज़्यादा आ रही है। वहीं नेट प्रॉफिट भी देखो तो देखिए कंपनी का नेट प्रॉफिट भी ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है, और जबकि स्टॉक प्राइस में काफ़ी करेक्शन देखने को मिला था। कंपनी के बैलेंस शीट में भी आप देखो तो देखिए कंपनी के बैलेंस शीट में आप रिजर्व देखेंगे तो कंपनी के रिजर्व लगातार बढ़ रहे हैं। अभी रिजर्व है सात हज़ार छः सौ पैंतीस करोड़ के, जो कि काफ़ी अच्छे रिजर्व है। और वहीं पाँच करोड़ का कंपनी पर डेट है। और इसके अलावा आप देखिए इसकी फिक्स असेट्स है पंद्रह सौ छियासठ करोड़ की, वहीं ये वर्किंग कैपिटल है एक सौ पच्चीस करोड़ की, और कंपनी ने कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं कर रखा। और वहीं अदर एसेट की बात करें तो 6,930 करोड़ के अदर एसेट देखने को मिल रही है। और भाई जब आप बोरोइंग पे आप जब क्लिक करोगे तो तीन करोड़ सत्ताईस लाख का लॉन्ग टर्म कर्ज है और छप्पन लाख का आपको देखेंगे तो शॉर्ट टर्म कर्ज है। और वहीं लीज लाइबिलिटी भी आपको बहत्तर लाख की देखने को मिल रही है। यानी आप ऑल ओवर देखें तो कंपनी डेट फ्री है और balance sheet five star balance sheet देखने को मिल रही है कंपनी की। और वहीं देखिए फिक्स असेट्स में भी आप देखें लैंड है कंपनी के पास तिरसठ करोड़ यानी चौंसठ करोड़ के करीब ही आपको लैंड देखने को मिल रही है। बिल्डिंग है 320 करोड़ की। वहीं इंटेंजिबल असेट्स की बात करें तो 12 करोड़ चौबीस लाख की इंटेंजिबल असेट्स देखने को मिल रही है। कंपनी के अदर एसेट भी आप देखो, देखिए कंपनी के अदर एसेट में भी आप चेक करेंगे तो कंपनी की इन्वेंट्री है पाँच सौ साठ करोड़ की, ट्रेड रिसीवेबल है बारह सौ एक करोड़ के, और वहीं कैश एंड कैश इक्विवेलेंट है तीन हज़ार दो सौ पंचानवे करोड़ की। लोन इन एडवांस आपको जरूर पाँच सौ पच्चीस करोड़ का कंपनी लोन दे रखा है। और वहीं अदर एसेट आइटम देखें तो तीन सौ उनपचास करोड़ की है, यानी कंपनी की बैलेंस शीट एकदम फाइव स्टार है। आप इसे फाइव स्टार दे के मैं मेरी तरफ से फाइव स्टार दूंगा, आप कितने स्टार दे सकते हैं वो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं कंपनी के पास रिजर्व बहुत ज़्यादा है और कर्ज कुछ भी नहीं है, कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है। ये सबसे बड़ा फैक्टर है इस कंपनी को फाइव स्टार देने का। कैश फ्लो की बात करेंगे तो देखिए कंपनी का नेगेटिव कैश फ्लो है एक सौ चौहत्तर करोड़ का। और शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देखो आप तो देखिए दिसंबर 2020 से लेकर दिसंबर 2022 तक आपको प्रमोटर की होल्डिंग डिक्लाइन देखने को मिल रही है। पहले थी दिसंबर 2020 में थी अट्ठावन पॉइंट थ्री सिक्स परसेंट, जो कि दिसंबर 2022 में रह गई सत्तावन पॉइंट एट सिक्स परसेंट। तो आप देख सकते हैं थोड़ी बहुत प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग कम की है। प्रमोटर ने ही नहीं, आप यहाँ भी देखें तो देखिए एफ I S ने भी अपनी होल्डिंग कम की है। और आप यहाँ से जून से देखें तो देखिए एफ I D I ने लगातार अपनी होल्डिंग इस स्टॉक में बनाकर रखी है। ये सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है, क्योंकि देखिए लगातार डी I twenty परसेंट से ज़्यादा आपको देखने को मिल रहा है इस कंपनी के अंदर। वहीं पब्लिक की होल्डिंग देखें तो 14.35 परसेंट की पब्लिक की होल्डिंग है, क्योंकि अदर डी बाय करते गए तो और आप यहाँ देखेंगे तो इनकी होल्डिंग आपको कम होती देखने को मिल रही है। कंपनी के पीयर कॉम्पिटिटर की बात करें तो डेविस लैब सबसे ऊपर देखने को मिल रहा है और वहीं लुपिन देखें तो लुपिन भी आपको सेकंड पे देखने को मिल रहा है। थर्ड पे आपको gland pharma देखने को मिल रहा है, फिर जुबिलेंट फार्मो और हिकल, आरती ड्रग्स वगैरह आपको देखने को मिल जाएंगे और भी कंपनियां। ये कंपनी की वेबसाइट है, आप इस कंपनी की वेबसाइट को विजिट कर सकते हो, इसमें आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। इसमें कहाँ से एनुअल रिपोर्ट डाउनलोड करनी है, कहाँ से नहीं, वो सारी चीज़ें आपको इसमें देखने को मिल जाएगी। तो ये काफ़ी अच्छा है, इसकी वेबसाइट को भी आप विजिट कर सकते हो, काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। और भी आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप इसकी एनुअल रिपोर्ट भी डाउनलोड कर सकते हो। तो इसके जैसे आप देखो बिजनेस मॉडल के बारे में इन्होंने बता रखा है, इंडिया में बिजनेस कितना है, सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगी। इनकी जो कैपेबिलिटी है वो भी आपको देखने को मिल जाएगी, एपीआई की क्या है, फॉर्मेशन की क्या है और रिसर्च एंड डेवलपमेंट की क्या कर रखी है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ देखने को मिल जाएगी। आप कंपनी के ग्लोबल प्रेजेंस की बात करेंगे तो देखिए कंपनी 60 कंट्रियों में अपना एक्सपोर्ट करती है प्रोडक्ट, यानी जो भी दवाइयाँ वगैरह बनाती है वो 60 कंट्रियों में एक्सपोर्ट करती है और 86% जो रेवेन्यू है इनका इंटरनेशनल मार्केट से आता है। 2021-20 का ये डाटा है, मैं एनुअल रिपोर्ट से बता रहा हूँ, आप भी एनुअल रिपोर्ट डाउनलोड करके देख सकते हो। इन आपका इनकी ग्लोबल प्रेजेंस में भी आप देखो तो देखिए कनाडा में भी है, ये यूएसए में भी है। देखिए पूरा यहाँ आपको कनाडा का मैप देखने को मिल रहा है, ठीक है, ये वाली जो ब्लू टिक देखने को मिल रहा है ये आपको यूएसए का मैप देखने को मिल रहा है, यहाँ ये जो आपको ब्राउन टाइप का देखने को मिल रहा है। और ये जो आप देख रहे हो ये आपको पूरा यूरोप का देखने को मिल रहा है, यानी ऑल ओवर आप देखें तो आपके इसके जो आ, मतलब ग्लोबल प्रेजेंस में तो सिक्सटी साठ कंट्रियों में, साठ प्लस कंट्रियों में इसकी आपको ग्लोबल प्रेजेंस देखने को मिलेगी। अब इसकी मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी की बात करें तो देखिए मैन्युफैक्चरिंग जो कैपिटल है तो उसमें आप देखेंगे चार एपीआई प्लांट है और चार फॉर्मुलेशन प्लांट देखने को मिल रहे हैं। और दो यहाँ पे हम रुपीज़ में देखेंगे तो बीस हज़ार सात सौ बावन मिलियन का ग्रॉस ब्लॉक इनका बना रखा है ये। और रिसर्च एंड डेवलपमेंट में भी देखें तो 315 लोगों की टीम है इनकी, वो भी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। ट्रस्टेड ब्रांड नेम वगैरह आपको ये सारी चीज़ें एनुअल रिपोर्ट पे आओगे तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को जरूर मिलेगी। आप चाहो तो इसे आराम से पॉज करके इसको पढ़ सकते हो। इनकी देखिए इंडिया में फॉर्मेशन फैसिलिटी आप देखो तो तीन आपको हैदराबाद में देखने को मिलेगी, एक इसके विशाखापट्टनम में देखने को मिलेगी। और जो एपीआई जिनकी जो फैसिलिटी है वो भी आपको दो हैदराबाद में, दो विशाखापट्टनम में आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आप इंडिया के मैप में देख सकते हो, ये आपको देखने को मिल जाएगी। ये सबसे बड़ी बात है कि कंपनी की जो फैसिलिटी है, जो मतलब फैक्ट्री वगैरह है इनकी, तो वो इंडिया में आपको दो दो देखने को मिल रही है। तीन हैदराबाद में इसमें फिनिश्ड फॉर्मुलेशन फैसिलिटी है, तीन हैदराबाद में और एक विशाखापट्टनम में। और आपको एपीआई फैसिलिटी भी देखोगे तो दो हैदराबाद में और दो आपको विशाखापट्टनम में देखने को मिल जाएगी। और कंपनी के पेटेंट की बात करोगे तो आप यहाँ देख सकते हो कंपनी ने 12 पेटेंट के लिए अप्लाई कर रखा है। और वहीं आपको इनको आप यहाँ देखोगे तो 11 पेटेंट इनको अप्रूव हो भी चुके हैं और 12 के लिए अभी भी इन्होंने अप्लाई कर रखा है। ये कंपनी के लिए सबसे अच्छी बात है कि कंपनी के पास पेटेंट भी आपको देखने को मिल रहे हैं।
ये कंपनी का इनकम स्टेटमेंट आपको देखने को मिल रहा है। आप कंपनी के इनकम स्टेटमेंट में देखेंगे तो देखिए लास्ट फाइव ईयर में इस कंपनी ने अपना मार्केट शेयर काफ़ी बढ़ाया है। पहले इनका मार्केट शेयर था पॉइंट सेवन एट परसेंट, जो एक एक परसेंट भी नहीं था। और वहीं अभी देखिए तो इस कंपनी का मार्केट शेयर है 1.59 परसेंट। वही इंडस्ट्री इनकम की और नेट इनकम भी की बात करेंगे आप तो देखिए कंपनी की नेट इनकम है 23.98 परसेंट और इंडस्ट्री की एवरेज नेट इनकम है 4.09 परसेंट। और वहीं इस कंपनी के रेवेन्यू ग्रोथ और इंडस्ट्री के रेवेन्यू ग्रोथ देखे, देखोगे तो देखिए इस कंपनी का रेवेन्यू ग्रोथ है आपको 25.04 परसेंट और जबकि इंडस्ट्री का रेवेन्यू 7.66 परसेंट है, यानी इस इंडस्ट्री में जितनी भी कंपनी है उनका एवरेज ये निकल रहा है 7.66 और जबकि इस कंपनी का रेवेन्यू ग्रोथ काफी अच्छा देखने को मिल रहा है। ये कंपनी के लिए सबसे दूसरी सबसे बड़ी अच्छी बात देखने को मिल रही है हमें। आप यहाँ देखेंगे तो देखिए ये इस लेवल से आप देखेंगे तो कंपनी ने काफी अच्छी तेजी दिखाई दी। 2021 में कंपनी आई है, उसके बाद एक काफी अच्छी गिरावट देखने को मिली, 71 परसेंट के करीब गिरावट देखने को मिली। यह उस वक्त कंपनी ने यहाँ सपोर्ट लिया था, वो रेसिस्टेंस फेस किया था। उसके बाद वापस आपको एक तेजी, आपको का, काफी अच्छी गिरावट देखने को मिली। इसका जो सपोर्ट है ना, मेजर सपोर्ट वो है 1130 का। 1130 से स्टॉक मुझे नहीं लगता नीचे जाएगा, क्योंकि अभी आप आज के दिन भी देखा कंपनी में छह परसेंट के करीब तेजी देखने को मिली। तो आपको इस लेवल पे आप चाहो तो एंट्री ले सकते हो। ये लॉन्ग टर्म के लिए है, शॉर्ट टर्म के लिए कोई बात नहीं होती हमारे यहाँ। आप चाहो तो इसे लॉन्ग टर्म के लिए इसको होल्ड कर सकते हो, ठीक है। और इस लेवल पे भी आप एंट्री लेके चल सकते हो। ये जो सपोर्ट देखने को मिल रहा है ना, ये आपको काफ़ी टाइम कंपनी स्ट्रगल करेगी ना, ये वाला रेसिस्टेंस सॉरी, आपको कंपनी काफ़ी स्ट्रगल करेगी ना, उसके बाद आपको यहाँ से बाहर जाती हुई देखने को मिली। अगर ये वाला लेवल ये ब्रेक किया इसने कंपनी ने तो काफ़ी अच्छी तेजी देखने को मिली। काफ़ी टाइम लगेगा इस कंपनी को, लगभग डेढ़ से एक एक से डेढ़ साल लग जाएगा इस लेवल को ब्रेक करने के लिए, इस रेसिस्टेंस को। कंपनी के लिए देखिए आप एक पॉजिटिव बात देख सकते हैं, एक न्यूज़ है अभी चार हफ्ते पहले आई थी। कंपनी जो gland pharma है ना, वो 400 करोड़ का एक्सपांशन करने वाली है, तेलंगाना में एक नया प्लांट लगाने वाली है। ये कंपनी के लिए एक सबसे बड़ी काफ़ी अच्छी बात है कि 400 करोड़ का एटलीस्ट कंपनी एक और प्लांट लगाने वाली है तेलंगाना में। अब बात कर लेते हैं इस कंपनी में एंट्री लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, या बाय करके या सेल कर देनी चाहिए अगर है तो। देखिए इस कंपनी में अभी बेस्ट टाइम है एंट्री लेने का, क्योंकि इसका स्टॉक भी अभी आप चेक करो, चाहे इसका कुछ भी चेक कर लीजिए, फंडामेंटल एकदम बेस्ट है। इस कंपनी के फंडामेंटल में कहीं से कहीं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। कंपनी यहाँ बेसिकली अभी काफ़ी नीचे आ चुकी है, तो वो भी एक प्रॉब्लम भी नहीं है, क्योंकि कंपनी में पहले ही करेक्शन हो गया, इससे ज़्यादा कोई करेक्शन की उम्मीद भी नहीं हो सकती, और हो भी सकता है मार्केट में कुछ भी पॉसिबल है, करेक्शन हो भी सकता है। पर लॉन्ग टर्म के लिए अगर एंट्री लेना चाहते हो तो आप लॉन्ग टर्म के लिए लीजिए। और एटलीस्ट आप जब भी किसी कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं ना, तो आपको आ, कम से कम पाँच साल देने चाहिए कंपनी में, पाँच साल, क्योंकि जब आप पाँच साल देते हो तो आपको इस कंपनी को शेयर भी बाय करते हो ना, तब आप देखते हो कम से कम आप उसके बिजनेस में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, उस कंपनी में जब इन्वेस्ट करते हो, किसी कोई भी शेयर बाय करते हो। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.